मेडिटेशन साधना टेक्निक हम सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों ध्यान के सूश्वतम से सूश्वतम पहलू तक आप सब पहुँचें और उसकी बारीकियों को समझें और आगे बढ़ें ऐसा हमारा लक्षे है एक प्रशन मेरे खुद के जहन में भी आ रहा था और साधकों द्वारा बार बार पूछा जा रहा था इसलिए हम आज इससे भी परदा उठाते हैं कि क्या ये सत्य है ये असत्य काफी सदक दोस्तों पूस्ते है कि ध्यान अंधृरे में करना चाहिए या उजाले में करना चाहिए यह बहुत इम्पош्टेंट प्रश्न है साधकों दोरा पूछा गया दोस्तों ध्यान करने के लिए सबसे उत्तम एकांत कमरा होना चाहिए तो आप कुछ बाते आप नोट किए जो आप प्रयोग में लाएए ध्यान सर प्रथम एकांत कमरे में होना चाहिए या एकांत जगा में होना चाहिए जहां आपको disturbance ना हो दूसरा उस कमरे में बहुत ही मध्यम प्रकाश होना चाहिए अगर आप दीपक जला सकते हैं तो दीपक जला लीजे फिर light के आउशकता नहीं है या एकदम dim light होनी चाहिए मध्यम प्रकाश होना चाहिए कोशिश करिए कि जहां आप बैठ रहे हैं उसके पीछे से प्रकाश आ जाना चाहिए तीसरा ध्यान के कमरे में आपका आसन और आपका खड़ा हुई आपकी चपल वहीं पे रखी होनी चाहिए ताकि आप आसानी से उसमें आराम दायक मुद्रा में बैठ सकें यह तीन सावधानिया हमको रखनी है और सबसे इंपोर्टेंट है दोस्तों प्रकाश म मैं आज इस पर थोड़ा सा विवरण आपको देता हूं दोस्तों लगभग लगभग हर ध्यानी सादक इस स्थिती से गुजरता ही है जब भी वो ध्यान करेगा तो ध्यान के कुछ समय के बाद उसको कुछ कलर्स उसके आग्या चक्र पर दिखते हैं कुछ कलरों को कुछ र आते हैं तो वो कलर्स आपको अगर लाइट सामने से आ रही है तो आप उन कलर्स को नहीं देख पाएंगे और भ्रमित रहेंगे वो कलर्स आप उनको पहचार नहीं पाएंगे दोस्तों सबसे इंपोर्टन चीज है कि हमें कलर्स की पीछे नहीं भागना है लेकिन अगर साम नय घटित होने वाली है या जो आपको दिखना है वो नहीं दिख पाएगा इसलिए सबसे इंपोर्टेंट है कि कमरे में बहुत मध्यम प्रकाश होना चाहिए चाहिए तो आप दीपक जला लीजिए या डिम लाइट आपके पीछे होनी चाहिए जीरो बाट के जो बलफ आते बिल्कुल डिम लाइट रखिए और वहाँ आप द्यान करें बिल्कुल अनरे कमरे में द्यान मद करिए और बहुत तेज प्रकाश वाले कमरों में भी ध्यान ना करें तो जो यह छो कलर्स हैं और ढ़रान गट गहटनाएं घटडित होती यह आपको अंधेरे में लित अगर आग्या चकर पे प्रकाश रहा तो आप उन चीजों को नहीं देख पाएंगे दोस्तों आप सभी के साथ ऐसा कुछ हुआ होगा या होगा उसको प्लीज शेयर मत कीजेगा अपने तक ही रखेगा ताकि आप ध्यान की गेराईयों में और आगे जा सकें हम कोशिश करते हैं कि लंबे वीडियो जना बनाया जाएं कि काफी सादक कहते हैं शौर्ट वीडियो बनाईये जिससे हम टू दपॉइंट बास्त कर सकें तो मुझे लगता है आपके इस प्रस्न का उतर मिल गया होगा कि आपको ध्यान अंधेरे कमरे में करना चाहिए या प्रकाश में करना चाह में आपका स्वागत है हमारी चनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को क्लिक करें जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा हमारी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे मिशन को सफर बनें